गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल MCSA Academy में। फ्रेंड्स, हम लोग INDIAN POLITY के टॉपिक को देख रहे हैं, जिसमें से हम लोगों ने लास्ट जो क्लासेस हम लोगों की हुई हैं वो सुप्रीम कोर्ट पे बेस्ड क्लासेस थी। इसके बाद में हम लोगों ने High Court की क्लासेस की, जिसमें से दो क्लासेस हम लोगों ने High Court की क्लासेस कर चुके हैं। आज हम लोग का High Court का लास्ट वीडियो है। उम्मीद करता हूँ कि आपको सुप्रीम कोर्ट के जो भी तथ्य रहे हैं, सारी चीज़ें आपको अच्छे से याद हो गया होगा और एक अच्छी समझ आपके अंदर आ चुकी होगी। सुप्रीम कोर्ट की जो स्ट्रक्चर है, संरचना है, उसकी कार्यपद्धति है, उसके बारे में आप अच्छे से जान चुके होंगे और High Court पे भी काफ़ी हद तक आपकी पकड़ बन चुकी होगी। जो थोड़ी बहुत चीज़ें High Court की छूटी हैं वो इस वीडियो में हम लोगों ने कम कवर कर लिया है। उम्मीद करता हूँ कि ये आपको High Court और सुप्रीम कोर्ट में ये परफेक्ट वीडियो आपको कंप्लीट हो जाएंगे। ये पूरी श्रृंखला अगर आप छः वीडियो की देख लेंगे, ठीक है, थ्री वीडियोस मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट के बने हैं और तीन ही हम लोगों ने High Court के बनाए हैं। तो इस तरह से हम लोगों के छः वीडियो में पूरी तरह से हम लोगों ने High Court सुप्रीम कोर्ट को कवर कर लिया है। आगे, आगे का जो क्रम में हम लोगों का जो होगा वो अधीनस्थ न्यायालय का होगा। तो आइए देखते हैं High Court के बाकी शेष प्रश्नों के बारे में। चलिए, INDIAN POLITY का जो इंपॉर्टेंट सेगमेंट High Court, उसका पहला क्वेश्चन आपके सामने है, पढ़िए और फटाफट जवाब देने की कोशिश करिए। प्रश्न में कह रहे हैं दोस्तों कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक है। कह रहे हैं उच्च न्यायालय अपने अधीनस्थ न्यायालयों के निर्णयों की अपीलें सुनते हैं जिनमें दीवानी, फौजदारी, राजस्व संबंधी मामले सम्मिलित होते हैं। तो क्या ऐसा सही है? High Court के बारे में कह रहा है कि अधीनस्थ न्यायालय यानी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के निर्णयों की अपीलें सुनते हैं, यानी कि जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में निर्णय होते हैं उनके निर्णयों की जो अपीलें जाती हैं उनको High Court सुनता है। ये सही है क्या? और अपीलों में कह रहा है जिसमें दीवानी, फौजदारी और राजस्व संबंधी मामले सम्मिलित होते हैं। तो जी हाँ, जवाब दीजिए फटाफट, सही है ये। दूसरा कह रहा है फौजदारी मुकदमों में सत्र न्यायालय द्वारा दिए गए मृत्युदंड के आदेश पर उच्च न्यायालय की पुष्टि आवश्यक नहीं है। तो ये बताइए क्या फौजदारी के मुकदमे में सत्र न्यायालय, ठीक है, सत्र न्यायालय यानी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का जो है, आप देखिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जो जज होते हैं दो तरह के होते हैं ना, जब वो आपराधिक मामलों को देखते हैं तो सत्र न्यायाधीश कहलाते हैं और जब अब जब वो सिविल मामलों को देखते हैं तो जिला जज यानी डिस्ट्रिक्ट जज कहलाते हैं, डीजे कहलाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर बताना है मृत्युदंड के आदेश यानी फौजदारी के मामलों को जब देख रहे हैं तो सत्र न्यायालय कहा जा रहा है, यानी सत्र न्यायाधीश वो हैं। के आदेश पर उच्चतम न्यायालय की पुष्टि आवश्यक नहीं है, बिल्कुल आवश्यक है। ये स्टेटमेंट गलत है दोस्तों। जब तक High Court पुष्टि नहीं करेगा तब तक वो नहीं माना जाएगा, पुष्टि आवश्यक है, बिल्कुल आवश्यक है, ठीक है दोस्तों। तो ये स्टेटमेंट आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पे बताना क्या था आपको, विचार करिए और इसमें देखिए क्या कहे हैं, सही सुमेलित कौन सा है, ठीक। तो पहला हो गया आपका। दूसरे के बारे में कह रहे हैं, चलिए तीसरा जो आपका कह रहे हैं, उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश के निर्णय के विरुद्ध उच्च न्यायालय में पुनः अपील नहीं की जा सकती है। ये स्टेटमेंट कह रहे हैं नहीं भाई, एक जैसे हाई कोर्ट में अगर कोई अपील होगी, कोई निर्णय एक जज की पीठ से आ चुका है तो दो जजों की पीठ के पास फिर जा सकता है वो, तो ये कह रहा है अपील नहीं की जा सकती, ये भी गलत है, दोनों स्टेटमेंट गलत यहाँ पर हो गए। तीसरा कह रहे, चौथा कह रहे हैं, उच्च न्यायालय को संविधान लागू होने के समय राजस्व संबंधी मुकदमों की अपील सुनने का अधिकार नहीं था, परंतु जब मुकदमे, सभी मुकदमे सुनने का अधिकार नहीं था, परंतु जब उच्च न्यायालय को राजस्व संबंधी सभी मुकदमों की भी अपील सुनने का अधिकार प्राप्त है, परंतु अब कह रहा है दोस्तों, परंतु अब उच्च न्यायालय को राजस्व संबंधी सभी मामलों के सुनने, अपीलों को सुनने का, सभी प्रकार के मुकदमों की अपीलें सुनने का अधिकार प्राप्त है। तो ये बिल्कुल सही बात कह रहा है कि सभी मुकदमों को वर्तमान समय में संविधान लागू होने के समय उच्च न्यायालय को राजस्व संबंधी मुकदमों को सुनने का अधिकार नहीं था, ये बात सही कही गई है, परंतु अब उनको उच्च न्यायालय के मुकदमे सुनने का पूरा अधिकार दिया गया है, ये बिल्कुल सही है। तो यानी कि पहला और चौथा ऑप्शन सही है, दूसरा और तीसरा ऑप्शन राइट नहीं है दोस्तों। क्यों नहीं राइट है, यहाँ पर इसको दे, देख लीजिएगा कि पुष्टि आवश्यक है, यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के द्वारा, सत्र न्यायालय के द्वारा दिए गए मृत्युदंड के आदेश पर जो है हाई कोर्ट की पुष्टि होनी आवश्यक है, यहाँ कह रहा है नहीं है, ठीक है, तो इस नाते गलत हुआ है। फिर उसमें कह रहा था उच्च न्यायालय के एक न्यायाधीश के निर्णय के विरुद्ध उच्च न्यायालय में पुनः अपील नहीं की जा सकती, जी नहीं की जा सकती है, दो जजों की पीठ में की जा सकती है, उससे दो से तीन जजों की पीठ में ये अपील की जा सकती है। तो पहला दूसरा, पहला चौथा सही हो गया, दूसरा तीसरा गलत हो जाएगा यहाँ पर। तो ये जो भी ऑप्शन होगा पहले और चौथे का वही राइट आंसर होगा, और पहले चौथे का राइट आंसर दे रहा है जो है सी ऑप्शन में, यही आंसर आपका करेक्ट होगा। नेक्स्ट दूसरे नंबर का क्वेश्चन जो है उसमें कह रहे हैं कि किस संविधान संशोधन द्वारा उच्च न्यायालय को राजस्व संबंधी मामलों में अपीलीय क्षेत्राधिकार प्रदान किया गया, किस मामलों में अपीलीय क्षेत्राधिकार प्रदान किया गया, ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आप इसको ध्यान से समझिएगा, जवाब आपका आ जाना हो चाहिए। हाई कोर्ट के को राजस्व के राजस्व संबंधी मामलों की अपीलीय क्षेत्राधिकार प्रदान किया गया किस संविधान संशोधन द्वारा हाई कोर्ट को राजस्व संबंधी अपीलों मामलों में अपील क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार प्रदान किया गया, ये आपको बताना है। तो बयालीसवें संविधान संशोधन छिहत्तर कह रहा है, चौवालीसवें संविधान संशोधन अठहत्तर कह रहा है और सातवां संविधान संशोधन छप्पन कह रहा है, इनमें से कोई नहीं कह रहा है। तो आप जान रहे हैं दोस्तों, मैंने आपको बताया है, अच्छी तरीके से पढ़ाया है इस बात को। तो चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा ये व्यवस्था दी गई कि उच्च न्यायालय को राजस्व संबंधी मामलों की अपीलें अपीलीय क्षेत्राधिकार प्रदान कर दिया गया। नहीं, हाई कोर्ट को राजस्व संबंधी अपीलीय क्षेत्राधिकार जो कि पहले नहीं प्राप्त था वो चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा प्रदान किया गया। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
कह रहे हैं कि राज्य में स्थित सभी अधिकरण उच्च न्यायालय के अधीन होते हैं, ठीक है। क्या कह रहा है? उच्च न्यायालय यानी High Court के अधीन होते हैं, बिल्कुल सही है। इसलिए इन अधिकरणों द्वारा दिए गए निर्णयों के विरुद्ध उच्च न्यायालय में अपील की जा सकती है। तो इसमें स्टेटमेंट कैसा है, जल्दी जल्दी बताइए आप लोग, मैं ज़रूर जवाब दे देता हूं तो आप लोगों को असुविधा हो रही होगी और सिर्फ आदत बन चुकी होगी सुनने की, आपने जवाब देने की आदत आपके अंदर विकसित नहीं हो रही होगी। तो आप जवाब दीजिए फट से। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण के निर्णय के विरुद्ध भी High Court में अपील की जा सकती है, ये दूसरा स्टेटमेंट आपका है, क्या सही है ये? तीसरा कह रहा है अनुच्छेद 226 के अनुसार प्रत्येक उच्च न्यायालय को उस राज्य क्षेत्र के क्षेत्र में जिसमें वह अधिकारिता का प्रयोग करता है मूल अधिकारों को लागू करने के लिए किसी अन्य प्रयोजनों के लिए रिट जारी करने की शक्ति है, 226 दिया गया है। तो बताइए कौन कौन से स्टेटमेंट सही है। फटाफट जवाब आ चुका होगा दोस्तों, तो निश्चित तौर से आप जानिए सभी स्टेटमेंट एकदम करेक्ट दिए गए हैं, इसमें कोई भी क्वेश्चन त्रुटिपूर्ण नहीं है। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण के विरुद्ध निर्णय के विरुद्ध High Court में अपील की जा सकती है। और यहाँ पर जो क्या है ट्रिब्यूनल के विरुद्ध जो है चूँकि राज्य के अंतर्गत ही आते हैं, चाहे वो केंद्रीय ट्रिब्यूनल हो दोस्तों चाहे राज्य का ट्रिब्यूनल हो, दोनों राज्य के दायरे के अंतर्गत आता है दोस्तों, High Court के अंतर्गत आता है। राज्य के दायरे का मतलब High Court के अंतर्गत आता है। और रिट जारी करने की जानते हैं अनुच्छेद बत्तीस के तहत सुप्रीम कोर्ट है और आर्टिकल तीन सौ दो सौ छब्बीस के तहत जो है High Court को ये पावर दी गई है, तो बिल्कुल सही बात कही गई है। तो सभी आपके यहाँ पे ऑप्शंस करेक्ट हैं, तो जो सभी का ऑप्शन होगा वही आंसर सही हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। तो ये चीज़ थोड़ी सी ध्यान रखनी है आपको। <clears throat> नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत उच्च न्यायालय को प्रशासनिक क्षेत्राधिकार प्रदान किया गया है? तो High Court को दोस्तों प्रशासनिक क्षेत्राधिकार किसके माध्यम से प्रदान किया गया है ये आपको बताना है। आर्टिकल 220, 222, 226, 227 के बारे में कह रहा है। तो आर्टिकल कितना हो जाएगा, प्रशासनिक क्षेत्राधिकार की बात कर रहा है, अनुच्छेद 227 हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो अनुच्छेद 227 के तहत क्या है, High Court को प्रशासनिक क्षेत्राधिकार प्राप्त है, ठीक। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत High Court को सशस्त्र बलों से संबंधित किसी न्यायालय या अधिकरण पर अधीन अधीक्षण की शक्ति नहीं प्रदान की गई है, ये आपको बताना है। थोड़ा बेहतरीन क्वेश्चन आपका है, तो आपको ये देखना होगा कि कौन सा है। चलिए ये प्रश्न एक बार फिर से देख लीजिए। किस अनुच्छेद के तहत High Court को सशस्त्र बलों से संबंधित किसी न्यायालय या अधिकरण पर अधीक्षण की शक्ति नहीं दी गई है? तो ये किस आर्टिकल में है? अनुच्छेद 227 दो, 227 तीन, 227 चार और 227 आठ किसमें दिया गया है दोस्तों? तो 227 चार में व्यवस्था की गई है। कहा गया है कि High Court को सशस्त्र बलों से संबंधित किसी न्यायालय या अधिकरण पर अधीक्षण की शक्ति नहीं प्रदान की गई है दोस्तों, ठीक। चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं।
निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ठीक, क्या रहे हैं, अनुच्छेद 228, अनुच्छेद 228 के तहत High Court को उच्चतम न्यायालय की भांति कुल, भांति कुछ मामलों को अपने पास मंगाने का अधिकार है। तो कुछ मामलों को मंगाने का अधिकार है कि नहीं High Court को? आर्टिकल 228 जो पावर देती है तो दिया है दोस्तों, ये है बिल्कुल सही है ये। फिर कह रहा है जब उच्च न्यायालय को इस बात का समाधान हो जाए, यानी कि स्पष्टीकरण दे रहा है, ठीक है, जब उच्च न्यायालय को इस बात का समाधान हो जाए कि उसके अधीन किसी न्यायालय में कोई ऐसा मामला लंबित है जिसमें संविधान की व्याख्या के बारे में, में विधि का कोई महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल है, कोई महत्वपूर्ण प्रश्न है शामिल है तथा उस प्रश्न का अवधारणा का अवधारण मामले को निपटाने के लिए आवश्यक है, तो वह उस मामले को अपने पास मंगा सकता है। ये बिल्कुल बहुत सही बात कही गई है कि इस स्थिति में क्या कर सकता है, वो अपने पास मामले को मंगा सकता है, लेकिन टर्म कंडीशन ये चीज़ें रहेंगी, तो बिल्कुल स्टेटमेंट ये सही है, अपने पास तभी मंगा सकते हैं वो। अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों, मतलब अगला जो आपका उनका कूट है वो कह रहे हैं तीसरे नंबर पे उच्च न्यायालय <clears throat> सॉरी उच्चतम न्यायालय की भांति ही उच्च न्यायालय को भी संविधान की व्याख्या का अधिकार है। तो ये क्या बात स्पष्ट है कि नहीं है? बिल्कुल बताइए, सुप्रीम कोर्ट की भांति High Court को भी संविधान की व्याख्या का अधिकार है? बिल्कुल है। क्यों? बत्तीस के तहत सुप्रीम कोर्ट, 226 के तहत किसको है? High Court. ठीक है, तो सभी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे दोस्तों, तीनों ऑप्शन राइट हो जाएंगे। सेवन नंबर प्रश्न पे आते हैं दोस्तों, कह रहे हैं निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। क्या कह रहे हैं इसमें? देखिए, भारत में उच्चतम न्यायालय के साथ साथ उच्च न्यायालय को भी न्यायिक पुनरावलोकन का अधिकार है। ठीक है, बिल्कुल सही बात कही गई है यहाँ पर, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति इनको भी प्राप्त है। फिर इसके बाद कह रहे हैं उच्च न्यायालय संसद या राज्य विधान मंडलों द्वारा, संसद या राज्य विधान मंडलों द्वारा पारित ऐसे किसी कानून को असंवैधानिक घोषित कर सकता है जो संविधान के प्रावधानों के अनुरूप नहीं है। ठीक है, संविधान के प्रावधानों के अनुरूप नहीं है, तो ये बात कही गई है। तो इसमें बताना है आपको कौन से स्टेटमेंट सही है। तो बिल्कुल सही है भाई, अगर कोई राज्य विधान संसद या राज्य विधान मंडल कोई ऐसा कानून जो है पारित कर देती है जो असंवैधानिक घोषित कर सकता है, ऐसे किसी कानून को असंवैधानिक घोषित करने की शक्ति दी गई है इनको जो संविधान के प्रावधानों के अनुरूप नहीं है, ये बिल्कुल सही बात है। <clears throat> तो ये यानी कि कहने का मतलब संसद के संबंधित कोई कानून अगर संसद बनाती तो राज्य विधानमंडल या कानून कोई बनाती है तो दोनों के जो है वो एक तरह से कहिए कानून के दायरे में अगर नहीं है तो उसको असंवैधानिक घोषित करने की शक्ति High Court को भी दी गई है, ये बात कही जा रही है। ठीक है, तो दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर दो, दोनों का है, सभी का ऑप्शन यहाँ पे दे रहा है तो दोनों है, तो दोनों एक ही जैसे ऑप्शन हो गए दोस्तों। तो यहाँ पर जो भी आप कर लें, यहाँ पे त्रुटिपूर्ण था, यहाँ पर अगर आप दिए होते तो कुछ और इनको करना था, तो ये कूट यहाँ नहीं बनता। ठीक है, एक दो का ये सही हो जाएगा आपका।
ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। किस अनुच्छेद के तहत उच्च न्यायालय को उच्चतम न्यायालय में अपील के लिए प्रमाण पत्र देने की शक्ति है? ठीक है, अपील की प्रमाण पत्र देने की शक्ति है, ये बता रहा है। बहुत ही बेहतरीन अच्छा सा क्वेश्चन है दोस्तों। क्या कह रहा है, किस अनुच्छेद के तहत उच्च न्यायालय को, हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट में अपील करने के लिए प्रमाण पत्र देने की शक्ति है? तो आपको मालूम होगा 134 का के बारे में मैंने बहुत अच्छे से आपको बताया था, ये है। इसके अलावा कुछ आर्टिकल्स आपको देखेंगे <clears throat> उसमें भी दिए गए हैं, 132 में है, 133 में है, 134 में भी है, जो कि High Court सुप्रीम कोर्ट में High Court ये परमिशन दे सकता है कि व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट चला जाए, ठीक, अपील करने का प्रमाण पत्र दे देगा, ये शक्ति है दोस्तों। कुछ मैटर में क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट स्वतः ही मना मतलब शक्ति देता है उस व्यक्ति को कि मंगा ले, लेकिन ये High Court को भी पावर दे रखा है अनुच्छेद 134 का के तहत, और अनुच्छेद 132 है, अनुच्छेद 133 है, और अनुच्छेद 134 है, ये 34 का जो है 34 है, इनके माध्यम से High Court को ये पावर है कि वो किसी मामले को सुप्रीम कोर्ट को सुनवाई के लिए प्रेषित कर सकता है, यानी प्रमाण पत्र दे सकता है उस व्यक्ति को। तो अनुच्छेद तीन सौ चौंतीस, एक सौ चौंतीस का ये आपका आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पे। चलिए अगले प्रश्न पे देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत, किस अनुच्छेद के तहत सुप्रीम कोर्ट को उच्च न्यायालय में अपील के लिए उच्च न्यायालय का प्रमाण पत्र आवश्यक है? निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत उच्चतम न्यायालय में अपील के लिए उच्च न्यायालय का प्रमाण पत्र आवश्यक होता है? यानी कि हाई सुप्रीम कोर्ट में मतलब जो है अपील करने के लिए High Court के प्रमाण पत्र की आवश्यकता होती है। तो क्या कह रहा है, अनुच्छेद 132, अनुच्छेद 133, अनुच्छेद 134 और उपयुक्त सभी। जी हाँ, सही भी हो जाएगा, अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में इसकी डिटेल बताई है। ओके, अगले प्रश्न पे आते हैं दोस्तों। <clears throat> संविधान के अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय किसके विरुद्ध रीट जारी कर सकता है? <coughs> सॉरी दोस्तों, थोड़ा गला खराब है, माफ़ी चाहूँगा आप लोगों से। संविधान के अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय किसके विरुद्ध निर्णय जारी कर सकता है? रीट जारी कर सकता है दोस्तों, रीट जारी कर सकता है। तो कह रहा है किसी व्यक्ति के प्रति, प्राधिकारी के प्रति, सरकार के प्रति, गठित निकाय के प्रति। तो दोस्तों ये सभी के प्रति डाल सकता है। ये किसी व्यक्ति के प्रति भी वो जो है रीट जारी कर सकता है, प्राधिकारी के प्रति भी रीट जारी कर सकता है, सरकार के प्रति या संगठन, संगठित निकाय कोई है उसके प्रति भी ये जारी करने की शक्ति रखता है High Court. इसके 226 के माध्यम से High Court की पावर है और 32 के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट को। बार बार मैं बता रहा हूँ आपको, याद कर लीजिएगा, तो सभी इसमें हो जाएंगे दोस्तों।
सभी का ऑप्शन राइट आंसर होगा यहाँ पे, चारों सही है इसमें स्टेटमेंट। कह रहा है मूल अधिकारों के संबंध में उच्च न्यायालय को कौन सी अधिकारिता प्राप्त है? ठीक है, मूल अधिकारों के बारे में हाई कोर्ट को कौन सी अधिकारिता प्राप्त है? तो बताइए कौन सी अधिकारिता प्राप्त है दोस्तों? कह रहा है प्रारंभिक अधिकारिता है, प्रशासनिक अधिकारिता है, दोनों है, इनमें से कोई नहीं है। तो मूल अधिकारों के संबंध में हाई कोर्ट को प्रारंभिक अधिकारिता प्राप्त है दोस्तों। कौन सी अधिकारिता प्राप्त है? प्रारंभिक अधिकारिता प्राप्त है। तो राइट आंसर हो जाएगा पहला आपका। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन आपका है, उच्च न्यायालय को अपने अवमानना के लिए दंड देने के लिए शक्ति किस अनुच्छेद के तहत मिलती है? तो बताना है आपको, बताइए कि अगर कोई हाई कोर्ट के आ, किसी आदेश का यानी हाई कोर्ट की अवहेलना कोई व्यक्ति करता है, अवमानना करता है, तो उसे दंड देने की शक्ति किस अनुच्छेद में है हाई कोर्ट की? अनुच्छेद 214, अनुच्छेद 215, अनुच्छेद 216, अनुच्छेद 217। तो अनुच्छेद 215 में है कि अवमानना के लिए दंडित कर सकता है, ठीक है, कंटेम्प्ट कर सकता है, ठीक है। अवमानना मतलब कंटेम्प्ट होता है दोस्तों, ठीक। ये अक्सर बार बार देखते होंगे कि लोग कहते हैं कि कंटेम्प्ट जारी कर दिया गया, कंटेम्प्ट, कंटेम्प्ट जारी कर देना मतलब अवमानना, अवमान, अवमान, अवमानना, ठीक है, अवमानना जारी करना यानी कि कोर्ट, हाई कोर्ट जो है अगर कोई कोई अवमानना करता है, ठीक है, अवमान के लिए दंडित करता है, तो अवमानना या अवमान के लिए दंडित करने की जो शक्ति अनुच्छेद 215 में ये उल्लेख किया गया है इसका। अगला है दोस्तों थर्टीन नंबर क्वेश्चन, उच्च न्यायालय के अधिकारियों एवं कर्मचारियों की नियुक्ति कौन करता है? बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों और बहुत ही आसान क्वेश्चन है। बात कह रहा है कर्मचारियों की, उच्च न्यायालय के अधिकारियों एवं कर्मचारियों की नियुक्ति कौन करता है, यानी कि हाई कोर्ट के। तो कह रहा है राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश, भारत के उच्च न्यायालय का न्यायाधीश, और फिर क्या कह रहा है, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। तो कौन करता है दोस्तों ये बताइए। बात है हाई कोर्ट की, तो यहाँ पर कौन करेगा? राष्ट्रपति करेंगे? नहीं करेंगे भाई, कर्मचारियों की बात है, न्यायाधीशों की बात होती तो राष्ट्रपति करते। भारत का मुख्य न्यायाधीश क्यों करेगा भाई? हाई कोर्ट के तो हाई कोर्ट के लोग करेंगे। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश न्यायाधीश नहीं करेंगे, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश करेंगे। ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चौथा नंबर आपका ऑप्शन राइट आंसर होगा थर्टीन नंबर का। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, उच्च न्यायालय का प्रशासनिक व किसी निधि का, क्या कहते हैं, उच्च न्यायालय का प्रशासनिक, ये गलत स्टेटमेंट है दोस्तों, प्रशासनिक किसी निधि व्यय, व्यय होना चाहिए यहाँ पे, ये गलत है। प्रशासनिक व्यय निधि पर, किस निधि पर दोस्तों, किस, हाँ, प्रशासनिक व्यय किस निधि पर आधारित होता है? High Court का प्रशासनिक व्यय किस निधि पर आधारित होता है, मतलब किस निधि पर जो प्रशासनिक व्यय किया जाता है High Court का, वो किस निधि पर होता है? तो बताइए, High Court की बात हो रही है तो किसके निधि पर जाएगा High Court का खर्चा? ठीक है, जैसे सैलरी वगैरह High Court के न्यायाधीशों को किससे दी जाती है? राज्य की संचित निधि से दी जाती है। तो निश्चित तौर से वहाँ पर प्रशासनिक कार्यों के लिए जो व्यय होगा वह भी राज्य के संचित निधि से दिया जाएगा। और जब न्यायाधीशों के वेतन की बात होगी तो कहाँ से दिया जाएगा? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, यानी भारत की संचित निधि से दिया जाएगा। अभी यहाँ से कहाँ से दिया जा रहा है? प्रशासनिक व्यय के लिए कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट से दिया जाएगा। तो राज्य की संचित निधि पर भारित होगा। ये आपका आंसर यहाँ पर राइट होगा। चलिए 15 नंबर क्वेश्चन है, भारत में रीट संबंधी प्रावधान किस देश की विधि व्यवस्था से लिया गया है? ठीक है, ये किस विधि व्यवस्था से लिया, भारत में रीट संबंधी प्रावधान किस देश की विधि व्यवस्था से लिया गया है? अमेरिका से, इंग्लैंड यानी कि आंग्ल विधि से, आयरलैंड से और कनाडा से। तो निश्चित तौर से आपको पता होगा रीट जारी करने की जो शक्ति है वो आंग्ल विधि से ली गई है। ठीक है, <clears throat> England से, सही है यहाँ पर आपका। और इसमें कह रहे हैं दोस्तों सिक्सटी नंबर प्रश्न में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। संविधान के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की शक्ति राष्ट्रपति के पास है। तो ये आपका स्टेटमेंट बताना है कि क्या ये सही है। तो निश्चित तौर से आपको बताना होगा, फटाक से जवाब दे दीजिए आपकी। यहाँ पर क्या कह रहा है, उच्च न्यायालय, जी हाँ, न्यायाधीशों की नियुक्ति की शक्ति किसके पास है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की शक्ति राष्ट्रपति के पास है, बिल्कुल सही है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश और राज्यपाल के परामर्श से करता है, इसमें भी कोई डाउट की स्थिति नहीं है। ठीक है, और इसके अलावा जो है अन्य न्यायाधीशों की भी नियुक्ति के बारे में आगे है जो कि करते हैं। क्या कर रहा है आगे देखिए क्वेश्चन, उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श से करता है। जी हाँ, उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश, राज्यपाल और उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से कंसल्ट करके करते हैं। जी हाँ, सभी स्टेटमेंट यहाँ पर सही हैं। तो पहला, दूसरा, तीसरा तीनों स्टेटमेंट यहाँ दोस्तों करेक्ट दिया गया है, तो आपको इसको ध्यान रखना होगा, सभी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका। ठीक है, चलिए सेवनटीन नंबर प्रश्न देखते हैं दोस्तों। कह रहे हैं निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल नियत है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल नियत है, जी हाँ, बासठ वर्ष है नियत, बिल्कुल सही है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश बासठ वर्ष की आयु तक अपने पद पर बने रहते। इस अवधि के पूर्व न्यायाधीश को केवल संसद द्वारा महाभियोग की विशेष प्रक्रिया के आधार पर उनके पद से हटाया जा सकता है। जी हाँ, अगर वो त्यागपत्र नहीं देते हैं तो सिर्फ और यही विधि है और दूसरी कोई विधि नहीं है। ठीक है, तीसरा क्या कहे, वित्तीय आपात को छोड़कर किसी भी दशा में न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते में पद ग्रहण के बाद कमी नहीं की जा सकती। बिल्कुल सही है, ये तीनों स्टेटमेंट सही है। कोई भी केवल आपातकाल स्थिति अनुच्छेद 360 का उपयोग होने की स्थिति में ही केवल हो सकता है, आपातीय स्थिति में, बाकी कभी नहीं उनके वेतन भत्तों में कोई कमी नहीं की जा सकती है दोस्तों। आपात स्थिति में जब आर्टिकल 360 का प्रयोग किया गया हो, यानी वित्तीय आपात की स्थिति हो, तब उसमें छेड़खानी की जा सकती है, अन्यथा की स्थिति में नहीं की जा सकती है। तो आंसर आपका हो जाएगा सभी का कूट जो होगा वही हो जाएगा, तीनों, पहला दूसरा तीसरा तीनों सही हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। चलिए चौथा ऑप्शन करेक्ट हो गया यहाँ पर। अगले प्रश्न पे लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न आपका कह रहे हैं कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, ठीक। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को एक निश्चित वेतन भत्ता दिया जाता है, एक निश्चित वेतन भत्ता दिया जाता है, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल सही है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन और भत्ते राज्य की संचित निधि पर होते हैं, वेतन और भत्ते बिल्कुल वही दिए जाते हैं राज्य की संचित निधि से। पेंशन होती तो आपका बताया मैंने संघ की संचित निधि से हो जाता है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से हो जाता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पेंशन भारत की संचित निधि से दिया जाता है, बिल्कुल सही आपका स्टेटमेंट है। यहाँ पे तीनों स्टेटमेंट करेक्ट दिए गए हैं, तो ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट होगा आंसर दोस्तों, सभी का ऑप्शन। और 19 नंबर प्रश्न है, वो कह रहे हैं आपका कि उच्च न्यायालय की कार्यप्रणाली, उच्च न्यायालय की कार्यप्रणाली और अधिकारिता व कर्मचारी, कर्मचारियों पर निम्न में से किसका नियंत्रण रहता है, ठीक है। कार्यप्रणाली, अधिकारी, कर्मचारियों पर उच्च न्यायालय किसका नियंत्रण रहता है, तो निश्चित तौर से किसके कर्मचारी हैं दोस्तों, High Court के कर्मचारी हैं। कार्यप्रणाली और अधिकारियों और कर्मचारियों पर निम्न में से किसका नियंत्रण रहेगा, High Court के जब है तो निश्चित तौर से उन्हीं का होगा। राज्य विधानमंडल द्वारा, राज्य विधानमंडल का, उच्च न्यायालय का, उच्च न्यायालय, उच्च, उच्च न्यायालय का, उच्चतम न्यायालय, सॉरी ये उच्चतम न्यायालय था, उच्चतम न्यायालय का, उच्च न्यायालय का और अधीनस्थ न्यायालय का, तो निश्चित तौर से High Court है तो उच्च न्यायालय का ही नियंत्रण उस पर रहेगा दोस्तों। और आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कह रहा है, कह रहे हैं किस न्यायालय को अपनी अधिकारिता के क्षेत्र में स्थित सभी न्यायालयों एवं अधिकारों पर अधीक्षण की शक्ति प्राप्त है। किस न्यायालय को कि उसकी अधिकारिता क्षेत्र में स्थित सभी न्यायालयों एवं अधिकारियों, अधिकारों, न्यायालयों एवं अधिकारों, यहाँ अधिकारों नहीं होना चाहिए दोस्तों, अधिकारों नहीं, सभी न्यायालयों और अधिकरणों होना चाहिए यहाँ पर, अधिकरणों, अब सही हुआ। फिर से रिपीट करता हूँ क्वेश्चन, किस न्यायालय को, किसी, यहाँ पर किस नहीं होना चाहिए, किस न्यायालय को, अच्छा हाँ ये ठीक है चलेगा, किस न्यायालय को उसकी अधिकारिता के क्षेत्र में स्थित सभी न्यायालयों एवं अधिकरणों पर अधीक्षण की शक्ति प्राप्त है, तो किस न्यायालय को है बताइए, तो उच्चतम न्यायालय को, उच्च न्यायालय को, दोनों को, अधीनस्थ न्यायालय को, तो निश्चित तौर से क्या होगा, High Court को है। मैंने बताया था ना, चाहे वो केंद्रीय ट्रिब्यूनल हो चाहे वो राज्य का ट्रिब्यूनल हो, सब किसके अंतर्गत आते हैं, जिस राज्य में उस राज्य के High Court के अंतर्गत आएंगे यहाँ पे, तो ये बिल्कुल यहाँ पर स्टेटमेंट सही हो जाएगा आपका।
High court का। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से दोस्तों आज ये आपका ट्वेंटी क्वेश्चंस की श्रृंखला थी और उम्मीद करता हूँ कि सारे प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आए होंगे और High Court से बचे हुए जितने भी प्रश्न थे लगभग हम लोगों ने सबको कवर कर लिया है और एक आपकी अच्छी स्थिति बन चुकी है हाई स्कूल High Court के, के संदर्भ में आपको एक अच्छी जानकारी बन चुकी है। और सुप्रीम कोर्ट पे तो आपने पिछले क्लासेस में देख करके अपने जवाब दे करके प्रूफ ही कर दिया कि आपको ये बातें अच्छे से समझ में आई है। तो दोस्तों ऐसे ही मेहनत करिए, अगले वीडियो में मिलते हैं जब हम देखेंगे वहाँ पे अधीनस्थ न्यायालय यानी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स के बारे में कुछ बारीक चीज़ें, कुछ गूढ़ बातें जानेंगे और इस तरह से न्यायपालिका पर एक अच्छी पकड़ हमारे दोस्तों के बीच में अब डेवलप हो चुकी होगी, ऐसे मेरी पूरा पूरा विश्वास है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, मेहनत करिए। जय हिंद दोस्तों।